हारर कान्याथ जी कौन थी वो मैं आठ मेने की प्रेगनेंट थी और अपनी डिलिवरी के लिए अपने माई की गई थी माने मुझे फोन पर बताया घर के पीछे की तरफ जो खाली जमीन थी ना वहाँ पर एक नया कमरा बनवा लिया है इतने सालों की बाद जैसे ही अपने घर में कदम रखा कुछ अलग सा लगा मा ये घर के पीछी की तरफ नया कमरा बनवाने की क्या ज़रूरत थी अरे पिटा घर के पीछे दूर दूर तक खाली जमीन है तेरे पापा को कई दिनों से लग रहा था कि यहाँ पर एक कमरा बनवा लेंगे तो ताजा हवा मिल जाया करेगी अब तू ये सब छोड़ और चल जल्दी से दूर पी ले माम मैं थोड़ी देर में पी लूँगी आप सोजाओ मैंने दूद का गिलाज उठा कर उस खिड़की में रख दिया पता नहीं कब आँख लग गी अचानक से खिड़की के पल्लों के खड़कने की तेज आवाज आई दूद का गिलाज धडाम से जमीन पर आगिरा जमीन पर गिरते ही दूद का रंग लाल हो चुका था मैंने खिड़की से जांकर बाहर देखा चारों तरफ धुप अंदेरा था उस अंदेरी की तरफ से कुछ आवाज आ रही थी जैसे छूटे बच्ची आपस में खिल खिला कर मस्ती कर रहे हूँ इतनी रात को इतने घंगोर अंदेरे में बच्चों की आवाज कैसे आ रही है घड़ी में वक्त देखा तो ठीक बारा बजे थे देखकर मैं सन रह गई बुरी आत्मा और भोतों की कई कहानिया मैं सुन चुकी थी वक्त भी कुछ ऐसा ही था उपर से मैं प्रेग्नेंट सुना था की ऐसे वक्त में अक्सर बुरी आत्माय औरतों का पीछा करती है तो क्या मेरे पीछी भी पसीने से तर बतर बड़ी मुश्कित से जैसे कापते हाथों से मैंने उस खिड़की को बंद किया जल्दी से जल्दी उस कमरे से बाहर निकल कर मा के पास जाने के बारे में सोचा लेकिन जैसे ही दरवासी की तरफ बल्टी लगा कोई साया हवा की स्पीर से दरवासी की सामने से गुजर गया मेरे गले में अटब कर रह गए मैं जोड से चीक कर मा को बुलाना चाहती थी लेकिन वो आवास खुद मेरे कानों तक नहीं पहुच पा रही थी तो मा तथ कैसे पहुचती खिड़की के पल्ली एक बार फिर देजवा के जुटने से ध्राव करते पर गया और पुरी ताकत से मैं चीक पढ़ी जानती थी मेरी चीक की आवास सुनकर कुछी सेकंड में मा वहाँ पहुच जाएगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं मेरा कलेजर डर के मारे भटा जा रहा था आखिर मा ने मेरी आवास क्यों नहीं सुनी इतनी गहरी नीन में तो मा कभी नहीं सोती ठीक पीछे खुली हुई वो खिड़की मुझ में इतनी ताकत नहीं बची थी कि मैं पलटकर उस तरफ देख भी सकूँ हवा का एक संसनाता हुआ जोका उसी वक्त मेरे कानों से आकर टकरा रहा लगा जैसे किसी ने दबी हुई आवास में दीरे से मुझ से कहा मैंने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिये और एक बार फिर ताकत लगा कर जोड़ से चीखने की कोशिश की मा पापा मेरी आवाज उस कमरे की दिवारों से टकरा कर वापस मुझे ही सुनाई दे रही थी जितनी ताकत के साथ मैंने चीखने की कोशिश की थी कुछी देर बाद उससे कहीं ज्यादा तेज और दर्दनाग चीख मुझे सुनाई देने लगी कि आवाज ठीक मेरे पीछे गिड़की से आ रही थी वो आवाज मेरे कानों में पिगलते हुए लोहे की तरह गिर रही थी वोन आवाजों में हैवानियत थी वो आवाज रही किसी इंसान की नहीं है इतना मैं समझ चुकी थी काप रहे हाथों से मैंने अंधेरे में कुछ ढूणने की कोशिश की तभी अचानक मेरा हाथ बैट पर रखी टॉर्श पर पड़ा किसी तरह ताकत लगा कर टॉर्श का बटन आउन किया लेकिन ये क्या सामने दर्वासे पर त्रीन छोटी लड़किया खड़ी हुई थी उनके हाथ में स्टेल के चमचमाते हुए चाकू थी मैं घबरा कर लड़ खड़ाई और पीछे की तरह अटी लेकिन तब तक वो मेरे पास आ चुकी थी उनकी गरदन टेड़ी थी और उनके हाथों के वो चाकू मेरे पेट को निशाना बनाने को तहिया मैं जोर सुची की नई छोड़ दो मेरे बच्चे को मत मारो मत मारो छोड़ दो मेरे बच्चे को सुनाली सुनाले क्या हुआ बेटा तो इतने डरी हुई क्यों है देखा तो दिन निकलाया था, मा मुझे जगा रही थी, मेरा चेहरा पूरा पसीने से लटपत था, क्या हुआ पिटा, तुमने कोई बुरा सपना देखा क्या, मैं अभी तक अपने पूरे होश में नहीं थी, वो, वो मेरे बच्चे को, मेरे बच्चे को मार देगी, मा, वो लड़की मेरे बच्चे को, मैंने घवरा कर अपने पीट को चुआ, सब कुछ ठीक था, और वो दूद, जो रात को यहां पर गिर गया था, उसका रंग लाल हो गया था, मा ने हसते हुए दूद का गिलास मुझे दिखाया, तुमने दूद पिया ही नहीं, पूरा का पूरा ऐसे ही रखा हुआ है, तुमसे कहा था ना सुना ली, इस एहत के लिए लापरवाई ठीक नहीं बेटा, लेकिन मैंने तो सब कुछ अपनी खुली आँखों से देखा था, यह सबना कैसे हो सकता है,